जय हिंद साथियों, CISF HCM 2022 जिसमें 540 पोस्ट थे, इसका फिजिकल हो चुका है। अगर आप इसका फिजिकल दे चुके हैं तो आप इसके रिटर्न एग्जाम के लिए तैयार हो जाइए, क्योंकि इसके रिटर्न एग्जाम के एडमिट कार्ड का लिंक जारी हो चुका है। और अच्छी बात यह है कि आपका रिटर्न एग्जाम ऑनलाइन हो रहा है। ऑनलाइन हमने आपको पहले भी बताया था कि ऑनलाइन ही होने की उम्मीद है, जिस तरीके से CISF fireman का हुआ था। तो इसका एडमिट कार्ड का लिंक जारी हो चुका है। ये लिंक मैं आपको टेलीग्राम पर भी दे दूंगा। देखिए अभी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको ये लिंक देखने को नहीं मिलेगा, तो बहुत सारे लोग इसे फेक कहेंगे। तो देखिए अगर आप हमारे चैनल से जुड़े हैं तो आपको सबसे पहले अपडेट मिलेगा, बिल्कुल रियल अपडेट मिलेगा, आप इतना भरोसा कर सकते हैं। हम आपको पहले से इन्फॉर्म कर सके, यही हमारा प्रयास रहता है, ताकि आप जो है अपने एग्जाम के प्रति अवेयर हो सकें। क्योंकि देखिए अभी बहुत सारे लोग होंगे जो इस भ्रम में होंगे कि ना जाने इसका एग्जाम कब होगा, जबकि एक महीने पहले हमने आपको बताया था, जब CISF fireman का आया था, हमने आपको बताया था कि अक्टूबर में ही आपके एग्जाम होंगे। तो अभी एडमिट कार्ड का लिंक जारी हो चुका है। ये लिंक आपको टेलीग्राम पर भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं दे रहा हूँ, और देखिए ऑफिशियल वेबसाइट पर भी ये लिंक आपको मिल जाएगा, किंतु थोड़ा सा टाइम लगेगा, वहाँ पर अपडेट हो जाएगा। तो ये लिंक आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। यहीं से आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना होगा, क्योंकि ऑनलाइन एग्जाम हो रहा है तो TCS इसका एग्जाम कंडक्ट करा रहा है। तो यहीं से आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना होगा। यहाँ पर अपना रोल नंबर डालेंगे CISF का और डेट ऑफ बर्थ और इस कैप्चा को फिल करके यहाँ पर जो है लॉगिन करेंगे। किंतु अभी डाउनलोड करने में क्या प्रॉब्लम आ रहा है वो मैं बता देता हूं, क्योंकि अभी डाउनलोड करने में प्रॉब्लम आ रहा है। अभी मैं आगे आपको बता दूंगा कि क्या प्रॉब्लम आ रहा है। सबसे पहले यहाँ पर अब आपका डाउट ये होगा कि इसका एग्जाम किस डेट से स्टार्ट होगा। तो देखिए एग्जाम ऑनलाइन हो रहा है, एग्जाम TCS कराएगा। आपका एडमिट कार्ड इस लिंक पर आएगा जो कि TCS का लिंक है, ये CISF का लिंक नहीं है, TCS का लिंक है। इसी लिंक पर आपका एडमिट कार्ड आएगा। बाकी एग्जाम किस डेट से स्टार्ट हो रहा है वो आपको CISF की ऑफिशियल वेबसाइट पर PDF format में आपको जो है नोटिस देखने को मिल जाएगा, CISF की वेबसाइट पर, CISF की रिक्रूटमेंट की वेबसाइट पर। अब देखिए जब लिंक आ चुका है, इसका एडमिट कार्ड यहाँ से डाउनलोड करने का दे दिया है, तो आप ये मान के चलिए कि 10 से 15 दिन बाद ही आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि एडमिट कार्ड एग्जाम से 10 से 15 दिन पहले आता है। CISF fireman की बात करें तो उसका 12 दिन पहले आया था। तो आप ये मान के चलिए कि मैक्सिमम जो है 15 दिन का टाइम आपके पास बचा हुआ है। आप ये मान के चल सकते हैं कि 15 दिन बाद आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। बाकी ये लिंक जो है अभी वर्क करने लगेगा तो खुद कंफर्म हो जाएगा। बाकी एक से दो दिन में आपको CISF की ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस देखने को मिल जाएगा कि एग्जैक्ट किस डेट से स्टार्ट हो रहे हैं, कितने सेंटर बने हैं, तो वो आपको PDF format में CISF की वेबसाइट पर मिल जाएगा। ये TCS की वेबसाइट से लिंक हमने आपको प्रोवाइड किया है, यहीं से आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करने होंगे। बहुत सारे लोगों को ट्रस्ट नहीं होगा तो ये लिंक वो कॉपी करके रख लें, जब ये एक्टिव हो जाएगा। अभी देखिए प्रॉब्लम क्या आ रहा है वो मैं बता देता हूँ। देखिए इस लिंक पर आएंगे, यहाँ पर आपको CISF का रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ और ये कैप्चा फिल करके यहाँ पर लॉगिन करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं लॉगिन करके दिखा देता हूँ कि क्या प्रॉब्लम आ रहा है।
तो देखिए, जब आप अपना डेट ऑफ बर्थ और रोल नंबर फिल करके यहाँ से लॉगिन करने की कोशिश करेंगे तो ये इस तरीके से शो करेगा। यहाँ पर देखिए अभी इनकरेक्ट क्रेडेंशियल्स ये प्रॉब्लम आ रहा है। देखिए ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है, क्योंकि ये अभी एक्टिव नहीं हुआ है। बहुत सारे लोगों को पता होगा कि जब एसएससी में या फिर टीसीएस जो भी एग्जाम कराता है उसका जब आंसर की आना होता है, लिंक जब जारी होता है तो ऐसा ऑप्शन देखने को मिलता है। उसके एक से दो दिन बाद ही जो है उनका लॉगिन स्टार्ट हो जाता है, उनका एडमिट कार्ड आ जाता है। जो आंसर की देखते होंगे उन्हें पता होगा कि पहले इसी तरीके से जो है लिंक आता है, उसके बाद इस तरीके से शो करता है, बाकी जो है स्टार्ट हो जाता है उनका एडमिट कार्ड डाउनलोड करना। तो एक से दो दिन में आपका जो है ये एक्टिव हो जाएगा, आप यहीं से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। यही लिंक से आपको डाउनलोड करना होगा, जो कि मैं पहले से आपको प्रोवाइड करा दे रहा हूं। तो आप लोग ये मान के चलिए कि पंद्रह दिन बाद ही आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा और यहीं से आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने को मिलेगा। अब देखिए बहुत सारे लोग कहेंगे कि ये सी I S F fireman वाला है, सी I S F fireman वाला लिंक बंद हो चुका है, मैं उसका भी दिखा देता हूँ। ये सी I S F H C M का ही है, C I S F H C M दो हज़ार बाईस का। आप लोग इसे जो है कॉपी करके रख लीजिए, ये जब एक्टिव हो जाएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा कि एक्टिव हो चुका है, आप डाउनलोड कर लीजिए। सी I S F fireman का देखेंगे तो वो लिंक अभी बंद हो चुका है, ये C I S F H C M का ही है, मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूं, तो इतना आप भरोसा कर सकते हैं। तो चलिए बाकी कोई डाउट आए कमेंट कर दीजिएगा। देखिए इससे ये होता है कि इनकरेक्ट का अर्थ ये है कि आपने कुछ गलत डाला है, किंतु मैंने सब कुछ सही डाला है। मैंने कैंडिडेट से भी कंफर्म किया जिनका सब कुछ फिजिकल क्लियर था, क्योंकि एक दो कैंडिडेट से हमने देखा तो उनका ऐसा शो कर रहा है, तो हमें लगा कि ये शायद जो है वो फिजिकल देने नहीं गए होंगे। मैंने उन कैंडिडेट से कंफर्म किया जो कि फिजिकल देने गए थे, उनका भी ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है जिनका फिजिकल सब कुछ क्लियर है। तो आप ये समझ जाइए कि हाँ अभी जो है ये एक्टिव नहीं हुआ है। ऐसा जब इसका आंसर किया आता है तो भी यही प्रॉब्लम आता है, एक दो दिन में ये एक्टिव हो जाएगा और एक दो दिन में आपको सी I S F की वेबसाइट पर नोटिस भी देखने को मिल जाएगा। चलिए बाकी ये कभी भी एक्टिव हो सकता है, जैसे ये एक्टिव होगा एडमिट कार्ड डाउनलोड होने लगेंगे, मैं आपको तुरंत इन्फॉर्म कर दूंगा। आप लोग चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।